Alright guys, Hamza is back with another video और आज के इस वीडियो में डिटेल में रिव्यू करने लगा हूँ मैं iCloud bypass वाले आईफोन का। तो गाइस ये iPhone 7 32 GB matte black में मैंने काफ़ी टाइम पहले 15,500 रुपीज़ का बाई किया था और ये iCloud bypass में है और काफ़ी टाइम से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो इसके डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस, क्या बेनिफिट होंगे आपको iCloud bypass वाले आईफोन को बाई करने में, क्या डिसएडवांटेजेस होंगे और क्या इसमें सिम चलती है, क्या आप चीज़ें जो है वो ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और क्या ये मोबाइल अगर आप रीस्टार्ट करेंगे तो ये दोबारा iCloud पर चला जाएगा। काफ़ी सारे आपके क्वेश्चन मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में। और गाइज वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। And guys by the way one important point, मैंने ये रिसेंटली iPhone 10 भी बाई की है OLX से, तो अगर आप व्लॉग देखना चाहते हैं तो वो मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया है। मैं डेफिनेटली सजेस्ट करूँगा कि आप वो लाजमी देखें। ये मैंने कितने का बाई किया और क्या क्या चीज़ें देखी मैंने इसको बाई करने से पहले, वो सारी मैंने व्लॉग में कवर की हुई है। तो गाइस अब हम बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में। iPhone 7 जो ये मैंने बाई किया iCloud bypass में 15,500 रुपीज़ का बाई किया था मैंने। और सबसे पहला जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि ये iPhone original होते हैं, ये भी कुछ लोगों के डाउट्स हैं। वेल ये ओरिजिनल ही आईफोन होते हैं और ये वो वाले आईफोन होते हैं जो कि iCloud पर चले जाते हैं। इससे पहले होता क्या था कि आप जब भी कोई आईफोन iCloud लगाकर भूल जाते थे तो उसमें कोई इसका हल नहीं होता था, एज जस्ट वो जो है मोबाइल उसका LCD panel वगैरह, यानी कि वो जस्ट मोबाइल जो है उसके पार्ट्स के तौर पे यूज़ होता था, उसका मेन यूज़ कोई नहीं था। अब होता क्या कि यार आप लोग इस तरह के मोबाइलों को जो है iCloud bypass कर लेते हो, जिसके थ्रू एज iPod use कर सकते हो आप। अब एज iPod use से क्या मतलब है मेरा कि यार इसमें सिम नहीं चलेगी। अगर मैं आपको दिखाता चलूँ तो यहाँ पे देखो आप आ रहा है नो सर्विस, that's mean कि इस मोबाइल में सिम नहीं चलेगी। है ये पूरा ओरिजिनल आईफोन, सारे ही आपको ऐप स्टोर वगैरह चीज़ें मिलेंगी, एप्पल म्यूज़िक वगैरह सब कुछ मिलेगा, बट इसमें सिम नहीं चलेगी। सबसे पहले आपको ये अपने माइंड में क्लियर करना चाहिए। अब काफ़ी लोगों का क्वेश्चन आता है आगे जाके क्या इसमें सिम चल जाएगी, फ्यूचर में कोई ऐसी अपडेट है? वेल इसके अभी फ़िलहाल कोई ऐसी अपडेट नहीं है, अगर आएगी तो मैं डेफिनेटली इस चीज़ पर भी वीडियो बनाऊंगा। और गाइज़ अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है इस चीज़ से रिलेटेड तो आप यार डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो मेरे से। सबसे पहले जो है इंस्टाग्राम का लिंक मैंने दिया हुआ है अपनी डिस्क्रिप्शन पे, एज अर्ली एज पॉसिबल मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। अगर थोड़ा बहुत लेट हो जाता है तो उसके लिए पहले ही माजरत है। आप कोई भी क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हो अबाउट iCloud bypass, या कोई भी अगर आप लोग मेरे से भी सजेशन लेना चाहते हो कि आपको इस तरह का आईफोन बाय करना चाहिए या नहीं, तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। तो गाइस जो नेक्स्ट पॉइंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें iCloud नहीं चलता। अब iCloud का मतलब ये नहीं है कि आप लोग जो है एप्पल ID से चीज़ें डाउनलोड नहीं करते, आप लोग एप्पल ID से जो है वो चीज़ें डाउनलोड कर सकते हो। मैं आपको करके भी अभी दिखा देता हूँ अपने इंटरनेट से। तो आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ऐप स्टोर जो है वो प्रॉपरली खुल रहा है और आप अपनी एप्पल ID लगाकर यहाँ से जो है वो चीज़ें भी ईजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये सारी ऐप्स हैं, यानी कि ये पूरा ऐप स्टोर ही है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ अपने दूसरे आईफोन में ये सेम वही ऐप स्टोर है जो कि आपको अपने ओरिजिनल आईफोन फैक्ट्री अनलॉक में मिलता है। सारी चीज़ें आपको उस तरह की मिलेंगी। और जैसा कि मैंने आपको दिखाया, ये आप देख सकते हैं ये दोनों ही जो है ये फैक्ट्री अनलॉक है, PTA approved, यानी कि सही आईफोन है, और ये जो है iCloud bypass वाला आईफोन है। और आप देख सकते हैं जो कि दोनों के ही जो है ऐप स्टोर प्रॉपरली काम कर रहे हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें मैंने डाउनलोड की हैं, इसको मैं इधर रख देता हूँ। ये जितनी भी चीज़ें मैंने डाउनलोड की हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये गेम्स, इंस्टाग्राम वगैरह, ये सारी ही मैंने ऐप स्टोर से डाउनलोड की हैं। और आप भी इजीली ऐप स्टोर से कोई भी जो है अपनी गेम या ऐप ईजीली डाउनलोड कर सकते हैं। एंड इसमें मैंने आपको पहले बताया iCloud नहीं चलेगा, तो जो iCloud की फैसिलिटीज़ थी, यानी कि iCloud में जो भी आपके मैसेजेस सेव होते हैं, ईमेल्स होती हैं, नोट्स वगैरह होते हैं, वो नहीं चलेंगी, लेकिन आपकी एप्पल ID से जो है आपकी चीज़ें चल जाएंगी। अब बात करते हैं किन लोगों को iCloud bypass वाला iPhone bye करना चाहिए। तो गाइस मैं आपको अपनी पर्सनल एग्जाम्पल से बताता हूँ। मुझे एक ऐसा आईफोन चाहिए था जिससे मैं वीडियोज़ रिकॉर्ड कर पाऊँ और गेमिंग के लिए यानी कि यूज़ कर पाऊँ। तो तब मैंने ये इसको iPhone 7 को बाय किया और I think काफ़ी अच्छी डील मुझे मिल गई थी 15,500 रुपीज़ में iPhone 7। और आपको सीरियसली बताऊँ तो मुझे सिम की इतनी ज़रूरत भी नहीं थी, मेरे पास ऑलरेडी iPhone X है जिसमें मैं सिम चला रहा हूँ। तो that's why मुझे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे इसमें सिम चल रही है यूफोन। तो मुझे इस तरह के मोबाइल की ज़रूरत थी जिससे मैं ख़ास तौर पर वीडियोस और गेमिंग के तौर पर यूज़ कर पाऊँ। तो I thought कि जो है iPhone 7 काफ़ी अच्छा मोबाइल है, तो इस वजह से मैंने बाई किया। अब हम बात करते हैं, कुछ लोगों का ये भी कंसर्न है कि इसमें PUBG mobile जो है वो नहीं चलती, तो मैंने ये भी रिसेंटली किया और I think जो है इसको अपडेट की ज़रूरत होगी, बट ये गेम जो है प्रॉपरली चलती है। तो ये मैंने खेली भी है और मैं कोशिश करूँगा इसका रिव्यू भी बनाऊँ। अगर आप चाहते हो कि गेमिंग रिव्यू भी बनाऊँ iCloud bypass वाले आईफोन पर, तो मैं वो भी बनाऊँगा। वेल इसकी अपडेट आई हुई है अभी, लेकिन अगर आप कहोगे तो मैं गेमिंग रिव्यू भी बना दूँगा इस चीज़ का। अब अगर आपने आईफोन बाय करना है जस्ट फॉर गेमिंग या जस्ट एक आईफोन आप बाय करना चाहते हो जिसमें सिम ना चले, तो आप डेफिनेटली बाय करो, ये आपको काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। कुछ बातें हैं जो मैं आपको बताने लगा हूँ अपने एक्सपीरियंस से, क्योंकि मैं ये आईफोन जो है काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे इसकी प्रॉब्लम्स का भी पता है। गाइस जो ये वाला आईफोन है ये iOS 13.2 पर है, तो मैं अगर इसको रीस्टार्ट करूँ, मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ अभी। तो गाइस जैसा कि देखिए मैंने अभी इसको रीस्टार्ट किया है। रीस्टार्ट करने के बाद मैं अगर इसको दोबारा ऑन करता हूँ तो ये प्रॉपरली ऑन हो जाएगा। मैं आपको करके दिखा भी देता हूँ अभी। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये एप्पल के लोगो पर आ चुका है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये प्रॉपरली जो है रीस्टार्ट हो चुका है और उसमें कोई यानी कि इशू नहीं है। अब ये iOS 13.2 पे था, इस वजह से मैंने इसको रीस्टार्ट कर लिया। अगर आपका iPhone iOS 13.2 पर है तो आपने उसको गलती से भी रीस्टार्ट नहीं करना। अगर आप उसको रीस्टार्ट करोगे तो वो दोबारा जो है iCloud पर चला जाएगा, हेलो से आगे वो नहीं जाएगा, उसको आपको दोबारा iCloud bypass करवाना पड़ेगा फिर। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आपका अगर iPhone iOS 13.3 पर है तो आपने उसको रीस्टार्ट तो बिल्कुल भी नहीं करना। कोशिश करना उसकी चार्जिंग जो है वो फुल रहे या आपको थोड़ी बहुत केयर से यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये iOS 13.2 पर था तो इस वजह से इसमें ऐसी कोई फॉल्ट नहीं है। लेकिन एक और चीज़ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने अगर iCloud bypass वाला iPhone bye करना है तो कोशिश करना, बल्कि कोशिश नहीं, आपने उसको अपडेट नहीं करना। अगर आप उसको अपडेट करोगे तो वो दोबारा iCloud पर चला जाएगा और फिर आपको दोबारा iCloud bypass करवाना पड़ेगा। तो मेक श्योर कि आप लोग जो है अपडेट ना करो। और कुछ लोग कहते हैं अपडेट आई हुई है तो हम अपडेट कर लें, इसमें भी अपडेट आई हुई है और I guess iOS 13.4 की अपडेट होगी, लेकिन आपने बिल्कुल भी अपडेट नहीं करना। अगर आप अपडेट करोगे तो वो दोबारा iCloud पर चला जाएगा और उसके बाद आपको दोबारा iCloud bypass करवाना पड़ेगा। तो गाइस इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो iCloud bypass वाला iPhone। And guys lastly iCloud bypass वाला iPhone किन लोगों को बाय करना चाहिए, तो इसका भी आंसर काफ़ी सिंपल और क्लियर कट है। देखो यार, अगर आप सस्ते में आईफोन बाय करना चाहते हो तो आप iCloud bypass वाला आईफोन बाय कर सकते हो। इवन iPhone 10 भी iCloud bypass हो जाता है, तो अगर आप सस्ते में आईफोन बाय करना चाहते हैं तो आप iCloud bypass वाला आईफोन बाय कर सकते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस में मिल जाएगा। जैसा कि मैंने आपको ये बताया, अगर हम कंपेयर करें एक आईफोन फैक्ट्री अनलॉक वाले मोबाइल की, तो जो उसके प्राइस है मार्केट में, जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 32 GB वाले वेरिएंट के प्राइस जो हैं वो ऑलमोस्ट 32 से लेकर 38 के दरमियान है, depend upon of course accessories और कंडीशन। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने 15,500 रुपीज़ का बाय किया ऑलमोस्ट हाफ प्राइस में। तो अगर आप लोगों का बजट कम है तो आप लोग इस तरह का आईफोन बाय कर सकते हैं। एंड सेकेंडली एक बात आपको मैंने जैसा कि पहले बता दी, इसमें सिम नहीं चलनी, तो फिलहाल आपको ये माइंड में क्लियर होना चाहिए कि इसमें सिम नहीं चलेगी। और जो दूसरी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप लोग आईफोन बाय करना चाहते हैं जस्ट फॉर गेमिंग, आपको सिम से कोई मतलब ही नहीं है, आपने सिम चलानी ही नहीं है, तो फिर तो आप ये मोबाइल बाय कर सकते हैं, इसमें कोई फॉल्ट नहीं आएगा। और एक और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाउट आपका क्लियर करता चलूँ, अब ऐप अपडेट आप कर सकते हैं इसमें, इसका ये मतलब नहीं है कि आप जो है ऐप भी अपडेट ना करें। अगर ऐप की जो है वो अपडेट आई हुई है तो आप वो ईजिली कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया PUBG mobile की भी अपडेट थी, तो आप ऐप अपडेट कर सकते हो, लेकिन आपने iOS update नहीं करना इसका। अगर आप iOS update करोगे तो वो दोबारा iCloud पर चला जाएगा। एंड गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपने आईफोन बाई करना है कैमरा के लिए तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छे आईफोन्स होते हैं। आईफोन के cameras one of the best cameras होते हैं स्मार्टफोन में। तो आप अगर जस्ट फॉर जो है कैमरा के लिए, गेमिंग के लिए, या वैसे ही आप आईफोन बाई करना चाहते हैं यूज़ के लिए, तो आप डेफिनेटली बाई कर सकते हैं, आपको काफ़ी सस्ते में मिल जाएंगे। जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, आपने अपडेट नहीं करना और जो है आपने रीस्टार्ट नहीं करना अगर iOS 13.3 पर है आपका आईफोन। अदरवाइज़ आप इसको अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सिम इसमें चलनी नहीं है, सिम के अलावा हर चीज़ चलेगी, iCloud भी नहीं चलेगा और इवन सीरी भी नहीं चलेगी इसमें। अगर आप सीरी पर जाएंगे तो जो है वो सीरी भी नहीं चलेगी, लेकिन सीरी वैसे भी ज़्यादा लोग यूज़ नहीं करते। तो I hope इस वीडियो में मैंने आपके काफ़ी डाउट क्लियर किए हों। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग डायरेक्टली मेरे से जो है इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, एज अर्ली एज पॉसिबल मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। अगर थोड़ा बहुत लेट हो जाता तो मैंने आपको पहले ही बताया, उसके लिए पहले ही माजरत है। ये मेरा इंस्टाग्राम है, आप यहाँ पे मुझे बाय the way follow भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आईफोन से रिलेटेड और भी कंटेंट डालता रहता हूँ, तो आप लोग मुझे फॉलो भी कर सकते हैं on Instagram. And I hope guys this video is helpful for you. If you have any question regarding this video, contact me directly on Instagram. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like and share this video.